हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. देखिए, बिहार में शिक्षक भर्ती को लेकर अक्सर छात्रों से पूछे जाने वाले बहुत से क्वेश्चन है उनके दिमाग में, यानी कि बहुत तरह तरह के क्वेश्चन है कि क्या दूसरे स्टेट के छात्र फार्म भर सकेंगे, क्या बीएड जरूरी है, क्या टेट या सी सीटेट पास होना जरूरी है। ऐसे ही बहुत से हमारे पास कमेंट आप में पूछे जा रहे हैं, तो मैं सोचा इस पर एक वीडियो बना दूं जिससे हमारे छात्रों का डाउट क्लियर हो जाए। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को अंत तक देखिए, जिससे आपकी सारी डाउट क्लियर हो जाए इस एग्जाम को लेकर, बिहार शिक्षक को लेकर। तो ये सबको पता है, बिहार जो शिक्षक बम्पर भर्ती है किस पे है, मेरिट लिस्ट पे आया है, तो बिल्कुल मेरिट पे होगा। देखिए, पहला जो हमारे पास कमेंट आया है अंकिता शाही का, ये पूछ रही हैं सर बीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं यूपी से? तो बिल्कुल आप कर सकते हैं, बीएड हो आपका, चाहे आपका स्टेट कोई भी हो, उत्तर प्रदेश हो, हिमाचल प्रदेश हो, गुजरात, गोवा, कोई भी हो आपका प्रदेश, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। और सेकंड कमेंट पे चलते हैं। सेकंड कमेंट अंकिता शाही फिर कर रही हैं कि सर बीएड और सीटेट प्राइमरी क्वालिफाई हूँ, उत्तर प्रदेश से अप्लाई कर सकते हैं, प्लीज़ सर रिप्लाई। तो बोल मैं बताना चाहूँगा बिल्कुल आप अप्लाई कर सकती हैं अंकिता शाही जी। सीटेट बीएड आप प्राइमरी क्वालिफाई हैं उत्तर प्रदेश से, तो भी आप अप्लाई कर सकती हैं, बिहार के लिए एलिजिबल हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया हमारे श्रेया शाही जी क्वेश्चन की हैं हमारे यहाँ, ये पूछ रही हैं सर मैं यूपी से हूँ, सीटीईटी और टीईटी दोनों ही पास हूँ, क्या मैं बिहार अप्लाई कर सकती हूँ, प्लीज़ रिप्लाई। तो आप यूपी से हैं चाहे जो भी स्टेट से हैं श्रेया जी, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। आप जिस स्टेट से भी हो आप अप्लाई कर सकते हैं। टेट सीटेट दोनों ही क्वालिफाई हैं तो और अच्छी बात है, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकती हैं। बस आपका क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए कि एप्लीकेशन डेट से पहले आपकी ये सारी क्वालिफिकेशन पूरा होना चाहिए। एप्लीकेशन डेट क्या है, पंद्रह जून 2020 है, पंद्रह जून 2020 से पहले आपका क्वालिफिकेशन पूरा होना चाहिए। नेक्स्ट जो कमेंट आया है ऋषभ चौधरी का है, ये पूछ रहे हैं सर यूपी टेट 2018 पास है और सीटेट दिसंबर 2019 वाला पास है, हम फार्म भर सकते हैं क्या? तो बिल्कुल ऋषभ चौधरी जी आप बिल्कुल फार्म भर सकते हैं 2018 और 2019 दिसंबर 2019 जो आप एप्लीकेशन डेट स्टार्ट होने यानी कि 15 जून से पहले का आपका क्वालिफिकेशन कंप्लीट है तो आप बिल्कुल भर सकते हैं। नेक्स्ट जो कमेंट आया है हमारे पास यह है निशांत कुमार का। तो निशांत कुमार क्या पूछ रहे हैं, क्या बीएड प्लस सीटेट है नहीं भर सकते हैं क्या, यानी कि बीएड और सीटेट है तो नहीं भर सकते हैं क्या? बहुत से क्वेश्चन है दिमाग में छात्रों को कि डीलेड के लिए सिर्फ है, नहीं डीलेड के लिए नहीं है, डीलेड वाले भी भर सकते हैं ये कहा गया है। तो बिल्कुल आप भर सकते हैं निशांत कुमार जी, बीएड और सीटेट वाले भर सकते हैं इसको। आइए मैं आपको डाउट क्लियर करवाने के लिए मैं सैंपल पेपर पे ले चलूँ। आपका जो आपके अखबारों में छपा हुआ था एडवर्टाइजमेंट, एडवर्टाइजमेंट में निकला हुआ था चौरानवे हज़ार शिक्षकों की बहाली होगी, पंद्रह जून से जमा होंगे आवेदन पत्र, ठीक है। प्रदेश में एन आई ओ एस से डीलेड योग्यताधारी अभ्यर्थियों को मिलेगा मौका। इसमें दिया जा रहा है कि बिहार में चौरानवे हजार प्राथमिक शिक्षकों की बहाली पंद्रह जून से होगी। राज्य सरकार ने ढाई माह में शिक्षक नियोजन प्रक्रिया पूरी करने का निर्देश संबंधित नियोजन इकाइयों को दिया है। पटना हाई कोर्ट के आदेश के आलोक में राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयी शिक्षा संस्थान एन आई ओ एस का 18 महीने का डीलेड कोर्स करने वाले अभ्यर्थी को भी शिक्षक बनने का मौका मिलेगा। देखिए यहाँ डीलेड कोर्स करने वाले अभ्यर्थी को भी शिक्षक बनने का मौका मिलेगा बोल रहा है, यानी कि ये जो किए उनको मिलेगा मिलेगा ही मिलेगा। उनके अलावा बी एड सी टेट तो कंपलसरी है, मतलब ये होगा तो और अच्छी बात है। और इसके अलावा डीलेड जो अठारह माह का कोर्स किए हैं वो भी भर सकते हैं। उसके बाद दिया रहा है ये ये अभ्यर्थी अब नियोजन प्रक्रिया में आवेदन करेंगे। टीईटी या एसटीईटी उत्तीर्ण अभ्यर्थी आवेदन करने के योग्य होंगे। ठीक, इस संबंध में शिक्षा विभाग की ओर से सोमवार को शिक्षक नियोजन संबंधी शेड्यूल जारी किया गया है। शिक्षा विभाग के प्रवक्ता अमित कुमार ने बताया है कि शिक्षकों का बहाली के लिए एक माह का आवेदन का समय अभ्यर्थी को दिया जाएगा। तो देखिए मुख्य जो आपका डेट है, मुख्य जो डेट है, इंपॉर्टेंट डेट है, वो क्या है आपका। पहला जो दिया है नियोजन प्रक्रिया कब से, पंद्रह जून से चौदह जुलाई तक नियोजन इकाइयों का जमा होंगे आवेदन पत्र। फिर अट्ठारह जुलाई तक मेधा सूची तैयार किए जाएंगे। मेधा सूची क्यों? क्योंकि ये टोटल मेरिट पे निकला हुआ है, आप मेरिट पे ही सिलेक्शन ले सकते हैं यहाँ पे। फिर आपका 21 जुलाई तक मेधा सूची का नियोजन समिति द्वारा अनुमोदित होगा। फिर 23 जुलाई तक मेधा सूची का प्रतिष्ठान सूची का प्रकाशन होगा। फिर 24 जुलाई से 7 अगस्त तक मेधा सूची पर आपत्ति देनी होगी आपको, और जो आपत्तियों का निराकरण होगा वो 10 अगस्त तक आपका निराकरण हो जाएगा। फिर 12 अगस्त तक मेधा सूची का अंतिम प्रकाशन होगा, यानी कि फाइनल मेरिट लिस्ट निकलेगा। अगर आप उसमें आपका नाम है तो आपका आवेदन पत्र दिया जाएगा। देखिए फिर 13 से 22 अगस्त तक जिला द्वारा पंचायत प्रखंड के मेधा सूची अनुमोदन होगा, और 25 अगस्त नियोजन इकाइयों द्वारा मेधा सूची प्रकाशन होगा फाइनल वाला, और 31 अगस्त चयनित अभ्यर्थियों पर जो अभ्यर्थी चयनित होंगे उनको प्रमाण पत्रों की जांच होगी, और 21 अगस्त तक की इन लोगों को क्या मिल जाएंगी, नियुक्ति पत्र भी मिल जाएंगी। तो ये सारे डिटेल फैक्ट थे, आपको जानकारी मिली होगी। हमें लग रहा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों को, और चैनल पे नए होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। Okay, thank you for watching this videos.